नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका फिर से नई वीडियो में। देखिए, मानसून का मौसम चल रहा है और इस दौरान टमाटर के पौधों पर कीटों और कवक का जो प्रकोप है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से हमारी उत्पादक क्षमता भी काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है। तो किसान भाइयों, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं टमाटर की फसल में लगने वाले लीफ माइनर कीट, जिसको हम पत्ती सुरंगक के नाम से जानते हैं। इस कीट का हमें कैसे नियंत्रण करना है, कैसे इसकी पहचान करनी है, तो किसान भाइयों वीडियो पर बने रहिएगा। आज की वीडियो में बहुत कुछ नया सीखने वाले हैं। तो किसान भाइयों, टमाटर की फसल में लीफ माइनर कीट के नियंत्रण के बारे में बात करें तो सबसे पहले हम जानेंगे इस कीट के बारे में। जो लीफ माइनर कीट जो होता है, छोटे छोटे भूरे रंग के कीड़े होते हैं जो कि पत्तियों के अंदर सुरंग जैसा आकार बना देते हैं और पत्तियों के अंदर को तरफ से ये खाना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से पत्तियों में सरपेंटाइन माइंस बनाते हैं और इसकी वजह से पत्तियों में प्रकाश संश्लेषण और फल निर्माण की जो क्रिया होती है वो काफी ज्यादा प्रभावित हो जाती है और जिसकी वजह से हमारी फसल का जो उत्पादन है वो काफी कम हो जाता है। और इसके नियंत्रण के बारे में यदि हम बात करें तो इसकी प्रारंभिक अवस्था में नीम बीज गिरी अर्क फाइव प्रतिशत पचास ग्राम प्रति लीटर पानी का छिड़काव अपनी टमाटर की फसल में करना है, तो इससे आपको काफी ज्यादा इससे फायदा होगा। और यदि आपका प्रकोप बहुत ज्यादा हो गया है तो इसकी रोकथाम के लिए इमिडाक्लोप्रिड 17.8 प्रतिशत को 0.5 से 0.7 एम एल दवा की प्रति लीटर पानी में मिलाकर अपनी फसल में छिड़काव करना चाहिए। इससे किसान भाइयों आपकी टमाटर की फसल में लगने वाले लीफ माइनर कीट से काफी ज्यादा फायदा होता है। तो इस तरह से आपका जो ये कीट ये मर जाएगा तो आपका उत्पादन भी बढ़ जाएगा। तो किसान भाइयों, ऐसी अच्छी जानकारी के लिए वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और किसान भाइयों, टमाटर की खेती के संबंध में पहले भी बहुत सी वीडियो बना चुका हूं, आप चाहे तो उन वीडियो को भी देख सकते हैं। दो वीडियो का जो लिंक है वो आपको एंड स्क्रीन पर दिखाई दे जाएगा। और यदि आपको टमाटर की खेती के संबंध में या अन्य किसी के संबंध में कोई सवाल पूछना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप मुझे फॉलो करिएगा और अपना सवाल पूछेगा। तो किसान भाइयों, यहाँ तक वीडियो को पूरा पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।